Namaskar saathiyon, जय हिंद। और आज हम लोग organic केमिस्ट्री में last chapter alcohol phenol and ether करेंगे। organic केमिस्ट्री में लगभग छः chapter थे, halo alkane and haloarene. Then उसके बाद हमने बायोमोलिक्यूल्स पढ़ा था, देन उसके बाद हमने कार्बोक्सिलिक एसिड, एल्डिहाइड, कीटोन ये पढ़ा था, अमाइन पढ़ा था, chemistry in everyday life, polymer, ये सारी चीज़ें पढ़ ली थी। अब हम पे बस ये चीज़ बच रही है alcohol phenol and ether. This is me Sarthak Singh Rawat, और हम alcohol and phenol and ether शुरू करने जा रहे हैं। तो देखिए alcohol phenol and ether है क्या। सबसे पहले आप अल्कोहल ही समझ लीजिए। अल्कोहल क्या होता है? Alcohols are the organic compound, organic compounds having, having OH terminal group, OH terminal group, ठीक है। अल्कोहल क्या होता है? दो लोन पेयर दिखा दिया हमने, चार इलेक्ट्रॉन है, दो लोन पेयर है। अल्कोहल ऐसे organic कंपाउंड हैं, ये भी होमोलोगस सीरीज़ के अंदर आते हैं, जिनमें OH टर्मिनल ग्रुप है। टर्मिनल ग्रुप मतलब आखिरी में आएगा, एक अल्काइल ग्रुप होगा, साथ में OH लगा देंगे। ये इसकी जनरल फॉर्म होती है, जनरल फॉर्म, ठीक है। एग्जाम्पल आपने बहुत से देखे हैं यार इसके, जैसे C H three alkyl group हो गया, साथ में OH लगा दिया। C two H five alkyl group हो गया, साथ में OH लगा दिया। C three H seven alkyl group हो गया, साथ में OH लगा दिया। अभी अगर आपको याद है तो इसका कॉमन नेम होता है, यह है अल्काइल, यह है अल्कोहल, तो कॉमन नेम होगा मिथाइल अल्काइल हो गया, और साथ में लगा देंगे अल्कोहल। ये इसका है कॉमन नेम। कौन सा नेम है? Common name. यह है इथाइल और यह है अल्कोहल, तो इसका नाम हो जाएगा इथाइल अल्कोहल, ठीक है। भैया ये तीन कार्बन है तो प्रोपाइल होगा, प्रोपाइल, और साथ में क्या है? अल्कोहल है, तो ये बन जाएगा प्रोपाइल अल्कोहल। क्या बन जाएगा? Propyl alcohol. आपने इनके आईयूपैक नेम भी देखे हैं यार, ये है मिथ एन ओल, तो ये बन जाएगा मिथेनॉल। वन पे ओल है, उसे दिखाने की ज़रूरत नहीं है। ये दो कार्बन है तो ये बन जाएगा इथेन और साथ में ओल। ये तीन कार्बन है तो ये बन जाएगा प्रोपेन और साथ में क्या ओल। तो ऐसे होते हैं हमारे क्या अल्कोहल। अगर ये फंक्शनल ग्रुप के जैसे बिहेव करे तो हमें आखिरी में ओल लगाना होता है। क्या लगाना होता है? ओल। बट अगर ये सब्स्टिट्यूएंट हो जाए, मतलब इससे भी बड़ा कोई ग्रुप हो, जैसे एल्डिहाइड है, जैसे एसिड है, ठीक है, तो इसके लिए यार यूज़ करते हैं हाइड्रोक्सी। क्या यूज़ करते हैं? हाइड्रोक्सी। क्या यूज़ करते हैं? हाइड्रोक्सी। ये चीज़ है। ये आपके जनरली अल्कोहल का एक बेसिक सा हमने इंट्रोडक्शन दिया है, थोड़े से और बढ़िया बनाएंगे और समझेंगे क्या चीज़ है आपके अल्कोहल, ठीक है। चलिए तो आपने देखा ये अल्कोहल बेसिक सी चीज़ क्या है, आप पे ओ एच टर्मिनल ग्रुप होना चाहिए। साथ में देखो इसमें एक और बात बता देता हूँ, ये बना कैसे होगा। तो एक तो ओल्ड व्यू देख लेते हैं। ओल्ड व्यू के हिसाब से हेट्रोलिटिक डिफ्यूज़न या सब्स्टिट्यूशन भी हो जाता था, ठीक है, या फिजन भी हो जाता था। तो ओल्ड व्यू तो आपका ऐसा बोलता था भाई एल्केन होता है A L K A N E, alkane होता है C N H two N plus two, जितने कार्बन उसके दुगने से दो ज़्यादा हाइड्रोजन। भैया इससे एक हाइड्रोजन कम कर दो और उसकी जगह आप ओ एच ग्रुप ले आओ, ठीक है। तो एक हाइड्रोजन कम करेंगे तो C N H two N plus two की जगह अब आएगा वन, एक हाइड्रोजन कम हो गया और साथ में इसमें ओ एच लग गया, तो ऐसे ओ एच लग जाएगा। अब आप कुछ भी मानो ये आपका अल्कोहल बन गया, अल्कोहल। ओल्ड व्यू तो ये था, मॉडर्न व्यू कुछ और ही है। मॉडर्न व्यू में हम एल्केन को पहले अल्काइल हैलाइड बनाएंगे, अल्काइल हैलाइड से फिर एक्वस के ओ एच डाल के, एक्वस के ओ एच डाल के हम अल्कोहल बना सकते हैं। अल्कोहलिक से तो आपको पता है ना एल्कीन बनता है। तो ये सारी चीज़ें थी आपकी, ठीक है। बट एक नया अगर मैं मेथड बताऊँ आपको इसका, ठीक है, न्यू मेथड में तो बहुत से बन सकते हैं। तो नए मेथड में देखो मेथड नंबर वन क्या है अल्कोहल बनाने का। हालांकि हम प्रिपरेशन बाद में देखेंगे, आपको बता देता हूँ ऐसे ब्रीफली कि जैसे आपका एल्केन होता है C N H two N plus two, ठीक है भैया, इसमें आप रिएक्ट करा दो N A O H, N A O H, तो क्या होगा भैया आपका, क्या होगा, एक हाइड्रोजन यहाँ से कम होगा, वो तो एन ए अपने साथ ले जा लेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ से कम हुआ, वो अपने साथ कौन ले गया, एन ए ले गया, तो ओ एच यहाँ चिपक जाएगा, तो अब आप पे वही बन जाएगा C N H two N plus one और साथ में कौन, ओ एच, यही आपका अल्कोहल है। ओ एच यहाँ आया, एन ए एच ले गया। दूसरा आप ये कर सकते हो, सबसे पहले आप C N H two N plus two alkane है, है ना, इसमें आप क्या कर सकते हो, इसको अल्काइल हैलाइड बनाओ, कैसे, C N H two N plus one और साथ में हैलोजन एक्स, और फिर इसमें एक्वस के ओ एच डालो। एक्वस के ओ एच जैसे डालोगे तो के एक्स आपका अलग हो जाएगा, एक्स माइनस होता है, ये प्लस होता है, के प्लस होता है, ओ एच माइनस होता है, तो के प्लस और एक्स माइनस अलग चल गया, तो C N H two N plus one और साथ में कौन आ जाएगा, ओ एच आ जाएगा। तो आप अल्कोहल ऐसे भी बना सकते हैं, दोनों तरीके से बन सकता है, कोई दिक्कत वाली बात है इसमें है नहीं, दोनों ही तरीके से हम अल्कोहल बना सकते हैं, ठीक है। आपको पता चल गया, इसको अगर फंक्शनल ग्रुप के जैसे ट्रीट करेंगे तो अल्कोहल को हमने ओल लिखना है, बट अगर सब्सटीट्यूएंट हुआ तो हम इसे हाइड्रोक्सी लिखेंगे, ठीक है। अल्कोहल जनरली नहीं है कि एक ही अल्कोहल ग्रुप हो या एक ही आपका हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों के लिए हमें क्लासिफिकेशन देखना पड़ेगा अल्कोहल का, और क्लासिफिकेशन ऑफ अल्कोहल में हम स्टार्ट कर लेते हैं। आप देखिए क्या चीज़ है, पहले मैं एक बार टेस्टिंग के लिए इंक भर लूँ, फिर आपको दिखाता हूँ आगे चीज़ें।
चलिए बच्चों, तो अब हम क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। देखिए क्लासिफिकेशन में आप लोगों को क्या देखना है, हेडिंग तो पहले क्लासिफिकेशन ऑफ अल्कोहल लगा देते हैं, किन किन तरीके से हमने क्लासीफाई करा है इन्हें, वैसे ही करा है जैसे अलाइल होता है, विनाइल होता है, इन सब चीज़ों में, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ अल्कोहल, और यहीं मैं आपको फिनॉल से भी इंट्रोडक्शन करा दूंगा, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल्स का हमें क्या करना है, क्लासिफिकेशन करना है, ठीक है। तो पहला है on the basis of, on the basis of number of hydroxyl group, कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप होंगे, हाइड्रोक्सिल ग्रुप, हाइड्रोक्सिल ग्रुप कुछ और नहीं होता, ओ एच होता है, ठीक है। कितने होंगे, तो इसमें देखिए पहला आएगा मोनो डेरिवेटिव या मोनो अल्कोहल। ओपन चेन में बात कर रहा हूँ अभी, एलिफेटिक है ना। तो मोनो अल्कोहल मतलब एक ही ओ एच ग्रुप हो, C H three O H, आप जानते हैं इसका नाम क्या है, आईयूपैक लिखेंगे methane ol, methane one ol, ठीक है। तो एक तो ये हो गया मोनो अल्कोहल। फिर इसके बाद आप देखिए डाई अल्कोहल, डाई अल्कोहल, ठीक है, मोनो के बाद डाई अल्कोहल, डाई अल्कोहल में दो कार्बन बना लेना, ठीक है, ओ एच ओ एच लगा देना। अब वैलेंसी सेटिस्फाई करो, कार्बन की होती है चार, एक और एक दो। देखो ये हाइड्रोजन तो ऑक्सीजन से जुड़ा है ना बच्चे ऐसे, तो वो ऑक्सीजन की वैलेंसी दो सेटिस्फाई कर रहा है, है ना। ऑक्सीजन का एक ऊपर एक नीचे, कार्बन की तो अभी दो ही हुई है, एक इधर और एक इधर, दो हाइड्रोजन लगाने पड़ेंगे, एक यहाँ और एक यहाँ। ऐसे ही यहाँ पे भी दो ही हुई है, तो एक यहाँ और एक यहाँ। ये आपका मोनो है क्योंकि इसमें दो ओ एच ग्रुप हैं, तो ये आपका मोनो नहीं है, सॉरी डाई है। क्या है, डाई। नाम बनाओ जरा इसका, एक और एक दो, ठीक है, तो आएगा इथेन, ठीक है, इथेन लिख लिया, ठीक है, पूरा लिख लो इथेन, चलो। और फिर उसके बाद देखो एक पे भी ऑल है, दो पे भी ऑल है, तो one comma two di ol, ethane one comma two di ol. Di नहीं देखेंगे, वोवल ये है और ओ है, तो ई काट देंगे, ये आपको पता ही है रूल में, ठीक है। फिर आप देखेंगे ट्राई मत बोलो, पॉली अल्कोहल बोल लो, पॉली में ज़्यादा अल्कोहल वाले भी आ गए और तीन अल्कोहल वाले भी आ गए, ट्राई भी इसमें ही आ गया। तो तीन कार्बन बना लो, तीन ओ एच ग्रुप दिखा लो, ऐसे ऐसे ऐसे, वैलेंसी सेटिस्फाई करो। देखो इसकी तीन हो रखी, एक हाइड्रोजन लगेगा, इसकी दो हो रखी, दो हाइड्रोजन लगेंगे, इसकी भी दो हो रखी, दो हाइड्रोजन और लगेंगे, तो वन टू थ्री, क्या बोलोगे, या तो one comma two comma three पहले भी बोल सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मिथ इथ प्रॉप, प्रोपेन, प्रोपेन एक पे भी ऑल है, दो पे भी है, तीन पे भी है, तो one comma two comma three triol. Tri को ना गिनो वोवल में, ई और ओ साथ में है, ट्राई को मत देखो तो ई काट दो, ठीक है। तो propane one comma two comma three triol, ठीक है। तो इसी के अंदर हम फिनॉल को भी देख लेते हैं।
ठीक है, फिनॉल क्या होता है? एरोमेटिक अल्कोहल होता है। इसी के अंदर हम स्टार लगा के फिनॉल को भी देख लेते हैं। तो यार यहाँ स्टार लगाया और यहाँ लिख दिया फिनॉल। क्या लिख दिया? फिनॉल। फिनॉल क्या है? Phenol is a type of basic aromatic alcohol. सबसे छोटा एरोमेटिक अल्कोहल जो होता है फिनॉल ही होता है। सबसे बेसिक एरोमेटिक अल्कोहल जो है फिनॉल ही है। रिंग टाइप का है। किस टाइप का है? रिंग टाइप का। ठीक है, ये कैसे बना? रिंग सब्सटीट्यूटेड ही बना, साइड चेन सब्सटीट्यूटेड नहीं है ये। कैसा है? रिंग सब्सटीट्यूटेड है, मतलब रिंग का ही हाइड्रोजन गया होगा और उसकी जगह आपका क्या आ गया होगा? ओ एच ग्रुप आ गया होगा। साइड चेन नहीं, साइड चेन नहीं, रिंग सब्सटीट्यूटेड है। वो भी मैं बता दूं आपको कैसे बनता है ये। ये रहा बेंजीन, ठीक है, यहाँ पे लग जाता है ओ एच, ठीक है, बेंजीन के साथ ओ एच, ठीक है। इसका आईयूपैक नेम क्या है? आईयूपैक नेम है इसका फिनॉल ही, ठीक है। या आप अगर बोलना चाहो, वैसे मना कर रखा है, बट आप बोल सकते हो क्या है ये? बेंजीन ऑल, ठीक है, बेंजीन ऑल, बेंजीन पे ऑल, बेंजीन वन ऑल, वन पे है ना, तो बेंजीन वन ऑल या आप बोल सकते हो, है ना, बट इसे हम फिनॉल ही बोलते हैं। कॉमन नेम भी इसका फिनॉल ही हो जाता है, ठीक है। तो ये तो मोनो वाला हुआ क्योंकि इसमें एक ही है, कितना है? एक ही है, ठीक है। अब और देखो, मान लो आप पे एक ओ एच तो यहाँ है और एक ओ एच यहाँ है, दो ओ एच है आप पे, ठीक है। तो ये तो डाई वाला हो गया। इसका नाम क्या बोलोगे? आईयूपैक बताओ और कॉमन बताओ। देखो ये है ऑर्थो पोजीशन, कौन सी पोजीशन है? ऑर्थो पोजीशन। तो ऑर्थो पोजीशन के हिसाब से कॉमन नेम क्या आ गया? ऑर्थो, ठीक है। दो ओ एच मत बोलना, फिर एक सब्स्टिट्यूएंट बनेगा, इसका नाम होगा हाइड्रोक्सी। क्या नाम होगा? हाइड्रोक्सी। कॉमन में तो ये हाइड्रोक्सी बन जाएगा और ये फिनॉल ही है, ठीक है। तो पूरा ये क्या है? फिनॉल, और ये चीज़ क्या है? हाइड्रोक्सी। ये पूरी चीज़ क्या है? फिनॉल, बेंजीन के साथ ओ एच है, ये पूरी चीज़ क्या है? फिनॉल, और ये है हाइड्रोक्सी। तो ये बनेगा ortho hydroxy phenol, ortho hydroxy phenol, ortho hydroxy phenol. अगर कॉमन में, कॉमन में क्या बनेगा? ऑर्थो हाइड्रोक्सी फिनॉल। फिनॉल पूरा है, ओ एच हट गया, ऑर्थो हाइड्रोक्सी फिनॉल। यहाँ आ जाए तो मेटा हाइड्रोक्सी फिनॉल, यहाँ आ जाए तो पैरा हाइड्रोक्सी फिनॉल, यहाँ है तो ऑर्थो हाइड्रोक्सी फिनॉल, यहाँ आ जाए तो मेटा हाइड्रोक्सी फिनॉल, यहाँ आ जाए तो पैरा हाइड्रोक्सी फिनॉल। बट इसका आईयूपैक नेम देखो क्या है? बेंजीन। बेंजीन, ये पोजीशन एक है, ये पोजीशन दो है, ये पोजीशन एक है, ये पोजीशन दो है, तो benzene one comma two diol, benzene one comma two diol इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि आई यू पी ए सी ये बोलती है, आपको पता ही है रूल, अगर दोनों ही ओ एच हैं तो लेने हैं तो दोनों को लो, नहीं लेने हैं तो सबको छोड़ दो। आई यू पी ए सी तो यही बोलती है ना, लेने हैं तो दोनों को लो, नहीं लेने हैं तो दोनों को ही छोड़ दो। तो हमने दोनों को ही छोड़ दिया, तो ये बन गया benzene one comma two diol, ठीक है। आओ मोनो देख लिया, डाई देख लिया, पॉली देखो, poly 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 देखेंगे।
पॉली, पॉली टाइप का देखेंगे, पॉली में तीन भी आ जाएंगे, ये रहा, यहाँ पे ओ एच, इधर एक ओ एच, इधर एक ओ एच। सर यहाँ क्यों बनाए, यहाँ बना दो, बना लेना, यहाँ बना दो, बना लेना, यहाँ बना दो, बना लेना। ये और ये होंगे मेटा, ये होगा पैरा, और दो हैं ये ऑर्थो ऑर्थो, ठीक है। तो आप क्या ना बोलोगे इसका नाम, बोलो बोलो बोलो, आईयूपैक बोलो। आईयूपैक ने तो ये बोला लेना है तो सबको लो, नहीं लेना तो किसी को मत लो, तो हमने सबको छोड़ दिया तो बेंजीन आ गया, ठीक है। तीन है, एक पे है, दो पे, छः पे, बोलो सही है गलत, एक दो तीन चार पाँच छः, एक पे है, दो पे है, छः पे है, तो benzene one comma two comma six triol, क्या बन गया, benzene one comma two comma six triol. और कॉमन बोलना है तो ये भी ऑर्थो, ये भी ऑर्थो, इसको छुपा दो, ये तो फिनॉल था, तो ऑर्थो ऑर्थो कहाँ पे है, दो ऑर्थो है, तो क्या बोलोगे आप, हम्म बोलो, हाँ ortho dihydroxyphenol, ortho dihydroxyphenol, ortho dihydroxyphenol, ठीक है। इसको छोड़ के तो ये हाइड्रोक्सी है ना, और दो जगह है कहाँ पे, ऑर्थो पे, तो चाहे दो लगा दो, ortho comma ortho dihydroxyphenol, तो ये आपका इसी के अंदर आ जाएगा। आपको याद रखना है बच्चे, ये ऑन द बेसिस ऑफ क्या है, ये number of hydroxyl group, hydroxyl group के बेसिस पे देखो कितने तरह के बन जाएंगे, याद रख लोगे, गुड। और बताने क्या याद करोगे, ऐसे ही याद रख लो, ठीक है। सर कुछ और भी कर दो, कोई बात नहीं, इसको यहाँ ले लो, एक और दिखा दो सर, ठीक है, यहाँ ले लो ओ एच। अब बताओ इसका नाम पॉली है ये, तो benzene one comma two comma three, one comma two comma three triol. और वैसे ऑर्थोमेटा, ऑर्थोमेटा, ऑर्थो पे भी है, ऑर्थो पे भी है, मेटा पे भी है, ऑर्थो पे भी है, मेटा पे भी है, तो ऑर्थो कॉमा मेटा डाईहाइड्रोक्सी, और ये पूरा क्या है, फिनॉल है, तो ortho comma meta dihydroxy phenol बन जाएगा, याद रखोगे, गुड। क्या है, ortho comma meta dihydroxy phenol है, याद रखोगे, गुड, ऐसे याद रख लेना साहब, ठीक है, गुड। चलिए बच्चों दूसरा देखेंगे, दूसरा क्या है, दूसरा यार इसमें हम ये देखेंगे टाइप हमारा दूसरा ये बन जाएगा कि कार्बन एस पी थ्री हो और उस पर कैसे हम डिफ्रेंशिएट कर लें, तो दूसरा बनेगा, दूसरा बनेगा, दूसरे को हम दो तरीके से देख सकते हैं। देखो पहले तो क्या है, on the basis of, on the basis of number of alkyl group, कितने अल्काइल ग्रुप आएंगे, या इसे बोल सकते हैं on the basis of variations in, variations in carbon जो है एस पी थ्री, ठीक है, carbon S P three containing alcohol, containing alcohol.
ठीक है, तो हम दो तरीके से डिफ्रेंशिएट बोल सकते हैं इसे कि किसके बेस पे, पहले तो है अल्काइल ग्रुप कितने हैं, दूसरा जो हमारा एस पी थ्री कार्बन होगा, कौन सा कार्बन, एस पी थ्री कार्बन। जैसे अभी तो पहले वाले में मैंने फिनॉल भी ले लिया था, उसमें कार्बन सारे एस पी टू हैं, यहाँ पे एस पी थ्री ही कार्बन लेना है जिसमें जो किसके अंदर आ रहा होगा, अल्कोहल के अंदर आ रहा होगा, उसमें कैसे कैसे वेरिएशन हो सकते हैं वो देखना है। तो सबसे पहले तो देखो ये रहा, सी है, एच है, एच है, एच है, और यहाँ पे है ओ एच। ये देखो ये पूरा क्या ग्रुप है, ये पूरा ग्रुप है मिथाइल। कौन सा ग्रुप है, मिथाइल। मिथाइल एक तरह का अल्काइल ग्रुप होता है। इसे मैं बोल सकता हूँ प्राइमरी या वन डिग्री अल्कोहल, या तो ये प्राइमरी है या ये वन डिग्री अल्कोहल है। नाम you all know, methanol. ऐसे इथेनॉल बना सकते हैं, बट वो प्राइमरी या वन डिग्री होगा क्योंकि इसमें एक ही अल्काइल ग्रुप है, एक ही अल्काइल ग्रुप है। कितने ग्रुप हैं अल्काइल, एक ही अल्काइल ग्रुप है, एक ही अल्काइल ग्रुप है, तो इसे हम बोल रहे हैं वन डिग्री या प्राइमरी। अच्छा, ऐसे दूसरा वेरिएशन क्या कर सकते हैं, एक हाइड्रोजन कम कर लो, कार्बन था, एक हाइड्रोजन था, एक हाइड्रोजन का था, ठीक है। अब हमने क्या करा सर, ये तो वन डिग्री भी नहीं है, बताओ ये वन डिग्री है नहीं है, सोचो सोचो, वन डिग्री है नहीं है। ये वाला C H three O H है ना, क्या C H three alkyl group है? हाँ, तो क्या वन डिग्री है? तुम बताओ, क्या ये भी वन डिग्री के अंदर आएगा? C H three C H two O H यह है क्या? देखो ये तो सी एच टू है और वो सी एच थ्री है, तो क्या मैं इसे C H three C H two O H बोल सकता हूँ? हाँ, ठीक है। क्या ये अल्काइल ग्रुप होता है? हाँ। क्या ये इकलौता अल्काइल ग्रुप है? हाँ। तो क्या ये भी प्राइमरी हुआ? हाँ। क्या ये भी वन डिग्री हुआ? हाँ। तो क्या इसका नाम इथेनॉल हो गया? हाँ। तो वो भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सर आपने सड़ा समूह बनाए थे तो हमने सोचा कि आप कुछ गलत बता रहे होंगे, हमें गुमराह कर रहे होंगे, नहीं ऐसे कुछ बात नहीं है, दोनों ही आपके वन डिग्री हैं। ये C H three O H है, वो C two H five O H है। अच्छा, तीन डिग्री का बनाओ ज़रा, दो डिग्री का बनाओ ज़रा, कैसे बनेंगे जल्दी से देखो। यहाँ आपने क्या लिया, एक कार्बन लिया, ठीक है, यहाँ पे एक एच लिया, एक अल्काइल ग्रुप यहाँ लगाया, एक अल्काइल ग्रुप यहाँ लगाया, यहाँ पे लगाया आपने ओ एच। तो कितने अल्काइल ग्रुप हैं? दो अल्काइल ग्रुप हैं। कितने अल्काइल ग्रुप हैं? दो अल्काइल ग्रुप हैं। दो अल्काइल ग्रुप मतलब यार ये तो टू डिग्री या सेकेंडरी हो गया, मैंने भी बोला ये टू डिग्री या सेकेंडरी अल्कोहल हो जाएगा। कुछ एग्जाम्पल यार इसके जल्दी बताओ, कुछ एग्जाम्पल इसके, कुछ एग्जाम्पल इसके जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। कितने अल्काइल ग्रुप हैं? टू डिग्री। कुछ बनाओ एग्जाम्पल, सी है, एच है, यहाँ पे क्या है, ओ एच है, ऊपर क्या है, सी एच थ्री है, नीचे क्या है, सी टू एच फाइव है। ना बनाओ इसका जल्दी, आई यू पी ए सी बनाओ जल्दी। कितने ले सकते हो? तीनों के तीनों ले सकते हो ना यार, ये लो आई यू पी ए सी बना लेना। अच्छा, तो ये तो हमारा टू डिग्री है सेकेंडरी अल्कोहल हो गया, नाम बना सकते हो ना, मिथ इथ प्रॉब्यूट ब्यूटेन, एक दो तीन। देखो यहीं पे एक गिनोगे, यहीं पे दो गिनोगे, यहीं पे तीन गिनोगे और वहाँ पे चार गिनोगे। अगर आप ऐसी काउंटिंग करोगे तो थप्पड़ पड़ेगा, क्योंकि आपका एल इसको फंक्शनल ग्रुप को छोटा देना है। तो ये एक हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा, यहीं पे आपका तीन हो जाएगा, यहीं पे आपका चार हो जाएगा, ठीक है। नाम बनाओ जल्दी, क्या होगा? मिथित प्रॉप्यूट ब्यूटेन, ब्यूटेन कितने पे ऑल, दो पे, ब्यूटेन दो पे ऑल, ठीक है, दो पे आपका क्या आ गया, ऑल आ गया, तो ये आपका क्या हो गया, टू डिग्री या सेकेंडरी अल्कोहल हो गया। थ्री डिग्री बनाऊँ ऐसी, मतलब जो हमारा एस पी थ्री कार्बन है, क्या ये सारे कार्बन एस पी थ्री थे? हाँ सर, क्योंकि कितने बॉन्ड बन रहे थे, चार सिग्मा बन रहे थे, ठीक है। कार्बन एक अल्काइल ग्रुप ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, साथ में ओ एच लगा दिया, तीन अल्काइल ग्रुप हैं, कितने अल्काइल ग्रुप हैं, तीन अल्काइल ग्रुप हैं, तो ये बना थ्री डिग्री या टर्ट, टर्शरी अल्कोहल, थ्री डिग्री या टर्शरी अल्कोहल, ठीक है। कोई भी नाम ले लेना, ऐसा कोई बात नहीं है। यहाँ पे सी एच थ्री लगा लो, यहाँ सी टू एच फाइव लगा लो, यहाँ सी थ्री एच सेवन लगा लो, यहाँ आपका ओ एच आ गया। देखो बच्चे मैं एस पी थ्री क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि चार सिग्मा बन रहे हैं, चार सिग्मा है तो कार्बन कैसा है, एस पी थ्री है, हर जगह ये एस पी थ्री था, कहीं डबल बॉन्ड था ही नहीं, ठीक है। नाम बना देना इसका आई यू पी सी है ना, क्वेश्चन मार्क खुद बना लेना, ठीक है, बना लोगे, गुड, देख लिया, शाबाश। चलिए नेक्स्ट देखेंगे बच्चों, तीसरा देखो डिफरेंस क्या होगा। अब डबल बॉन्ड वाले इंट्रोड्यूस कर देते हैं, और डबल बॉन्ड में भी बहुत वेरिएशन है, या तो रिंग में या एलिफेटिक में, ठीक है। तो अब हम वैसे वाले इंट्रोड्यूस कराएंगे, ठीक है। तो तीसरा है अलाइलिक टाइप का, किस टाइप का, अलाइलिक टाइप का। टाइप थर्ड है अलाइलिक। अलाइलिक आपको पता है क्या होता है, allylic third, allylic type, A L L Y L I C, allylic type. Allylic type मैंने आपको बताया था, कुछ भी चेंज हो, जैसे वहाँ क्या था, जो हमारा हीरो कार्बन था, हीरो कार्बन, हीरो कार्बन वहाँ कौन था, हेलो एल्केन एंड हेलोरीन में, जिसमें हेलोजन ग्रुप जुड़ा था। हीरो कार्बन आज कौन है, जिस पे ओ एच जुड़ा है, जुड़ा है। तो हीरो कार्बन एक ऐसे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में होगा जो कार्बन, कौन सा जो कार्बन, ये इस वाले कार्बन की बात कर रहा हूँ, जो कार्बन थर्ड कार्बन के साथ डबल बॉन्ड में होगा, डबल बॉन्ड में होगा। मतलब एक सिंपल सी बात है, इसकी अगर हम आउटलाइन बनाएं तो ये हमारा हीरो कार्बन हो गया सी ओ एच वाला, ये किसी एक कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में होगा। ये पहला कार्बन हो गया अपना हीरो कार्बन, ये किसी एक कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में होगा, तो अपना हीरो कार्बन एक ऐसे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में होगा जो कार्बन किसी तीसरे कार्बन के साथ डबल बॉन्ड में होगा। हाइड्रोजन तो हम लगा लेंगे, बट बेसिक आउटलाइन यही रहेगी, ठीक है, कि अपना जो हीरो कार्बन है, हीरो कार्बन कौन है जिसमें अल्कोहलिक ग्रुप है, वो किसी ऐसे कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड में होगा जो कार्बन किसी तीसरे कार्बन के साथ डबल बॉन्ड में होगा। ये आपको याद रखना है। अलाइलिक के एग्जाम्पल देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, ये देख लीजिए।